आज हम आपको बिहार के एक ऐसे पोस्ट ऑफिस के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें सिर्फ महिलाएं काम करती हैं। इस पोस्ट ऑफिस में महिला कर्मचारी ही पूरी तरह से कमान संभाल रखी हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं बिहार के गया जिले में स्थित सिविल लाइन डाकघर की। दरअसल गया शहर के प्रवर डाक अधीक्षक कार्यालय के प्रशासनिक भवन में महिला डाकघर संचालित है, जिसे बिहार का पहला महिला डाकघर भी कहा जाता है। सन 2012-13 में तत्कालीन प्रवर डाक अधीक्षक आर वी चौधरी ने गया में महिला डाकघर की शुरुआत की थी। तब से लेकर अभी तक इस डाकघर की कमान महिलाओं के द्वारा ही संभाली जाती है और यहाँ ग्रेड ए से लेकर ग्रेड डी तक की सारी कर्मचारी महिलाएं हैं।
ये एक महिला पोस्ट ऑफिस है, यहाँ सारे लोग महिलाएं ही हैं।
जी जी। जी।
कौन कौन सा पोस्ट है यहाँ पे?
यहाँ एक पोस्ट मास्टर का पोस्ट है, एक पीए का, पोस्टल असिस्टेंट और एक जीडीएस का।
ये सारे सारी महिलाएं।
जी जी, सारी महिलाएं।
कब से यहाँ पे ये पोस्ट ऑफिस संचालित है?
ये 2013 से है, महिला पोस्ट ऑफिस बना है, महिला पोस्ट ऑफिस के रूप में ये।
तेरह से। बिहार का पहला पोस्ट ऑफिस है, महिला पोस्ट ऑफिस।
हाँ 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 जी जी।
तो काम करने में किसी तरह की कोई परेशानी वगैरह भी?
नहीं, परेशानी तो नहीं है। यहाँ पे बगल में प्रवर डाक अधीक्षक का कार्यालय है तो आ, आ, आसान ही है हम लोग के लिए, आसान रहता है, कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो।
जो भी ग्राहक ग्राहक जो आते हैं अधिकतर महिलाएं होते हैं क्या?
नहीं नहीं, दोनों होते हैं, लेडीज और जेंट्स दोनों।
दोनों होते हैं।
हाँ।
महिलाओं को आत्मनिर्भर तथा सशक्त बनाने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने महिला डाकघर की शुरुआत की थी। यहाँ काम करने वाली महिलाओं का कहना है कि महिलाओं की परेशानी को समझने व हल करने की दिशा में यह एक बेहतर कदम है। महिलाओं को दूसरी महिलाओं के साथ काम करते वक्त अधिक सहजता होती है वह अपनी बात आसानी से रखी जा सकती है। गया के इस महिला डाकघर में फिलहाल तीन कर्मचारी काम कर रहे हैं, जिसमें एक पोस्ट मास्टर, एक सहायिका तथा ग्रुप डी के पद पर तीन महिलाओं की पोस्टिंग है। इस संबंध में गया डाक प्रमंडल के प्रवर डाक अधीक्षक रास बिहारी राम बताते हैं कि 2012-13 में गया के प्रशासनिक भवन में महिला डाकघर की शुरुआत की गई थी, जो एपी कॉलोनी सिविल लाइन महिला डाकघर के नाम से जाना जाता है और यह बिहार का पहला महिला डाकघर है। गया से Local18 के लिए कुंदन कुमार।
गया डाक प्रमंडल में महिला डाकघर जो लगभग बारह दो हज़ार बारह तेरह के अवधि में खोला गया है और इसका नाम है एपी कॉलोनी सिविल लाइन महिला डाकघर। इसमें सभी की सभी कर्मी महिलाएँ हैं। यहाँ की पोस्टमास्टर नीलम शर्मा है, सहायिका पूजा कुमारी है और यहाँ पर एक ग्रुप डी है, आशा देवी है। सभी महिलाएँ खुशी से बढ़ चढ़ करके समाज सेवा और ख़ासकर जो भी महिला ग्राहक पहुँचते हैं तो उनकी टॉप प्रायोरिटी में सेवाएँ दी जाती है। अच्छा से यह डाकघर चल रहा है। हर तरह का की सुविधा से यह लैस है। यह प्रशासनिक भवन में ही यह डाकघर चलता है। ग्राहक भी यहाँ पर इन्वायरमेंट अच्छा महसूस करते हैं और साथ ही साथ यहाँ की महिला कर्मी भी इन्वायरमेंट को अच्छा महसूस करती है।